Hello guys, this is Anjum here, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। मेरी दुआएं हमेशा ही आप सब लोगों के साथ हैं। तो गाइस आज है छब्बीस जनवरी जो कि रिपब्लिक डे है और इंडियन हिस्ट्री में ये एक बहुत बड़ा दिन है और हम सभी भारतवासियों के लिए एक बहुत ही गर्व का दिन है, बहुत ही प्राउड डे है, क्योंकि आज ही के दिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन संविधान लागू किया गया था और हमारा जो संविधान है वो पूरी दुनिया का सबसे बड़ा रिटर्न डॉक्यूमेंट्स है। सबसे पहले हम आप सबको देना चाहते हैं छब्बीस जनवरी की मुबारकबाद, बहुत बहुत मुबारक हो छब्बीस जनवरी आप सबको। तो आज का ये एपिसोड बहुत ख़ास होने वाला है आप सबके लिए भी और हमारे लिए तो है ही बहुत ख़ास, क्योंकि इसमें हम लेकर आए हैं आपके लिए छब्बीस जनवरी का सेलिब्रेशन के हमारे स्कूल में छब्बीस जनवरी कैसे सेलिब्रेट की गई। उसके अलावा एक ख़ास बात और है कि इस बार फर्स्ट टाइम हमारे स्कूल के बच्चों ने पार्टिसिपेट किया छब्बीस जनवरी की परेड में vidhansabha के सामने, और ये सबके लिए प्राउड मोमेंट है, हम सभी के लिए, हमारे बच्चों के लिए, हमारे स्टाफ के लिए, हमारे मैनेजमेंट के लिए, सभी के लिए बहुत खुशी का दिन है। तो हम सबसे पहले आपको दिखाते हैं अब हमारे स्कूल में छब्बीस जनवरी कैसे सेलिब्रेट की गई और उसके बाद हम आपको दिखाएंगे हमारे बच्चों ने vidhansabha की परेड में कैसे परफॉर्म किया, जिसका सपना हमारे स्कूल की फाउंडर लेट रेहाना रहमान साहिबा ने देखा था और आज उनका ये सपना पूरा हुआ कि हमारे बच्चे जो हैं वो vidhansabha के सामने परफॉर्म करने के लिए सेलेक्ट किए गए। और इसकी प्रैक्टिस काफ़ी दिनों से हो रही थी और सिलेक्शन भी दस पंद्रह दिन पहले ही हो गया था और उसके बाद डेली प्रैक्टिस के लिए बच्चे जा रहे थे। तो गाइज़ यहाँ पर अभी हमारे स्कूल में छब्बीस जनवरी के सेलिब्रेशन के लिए तैयारियाँ हो चुकी हैं पूरी और स्टाफ पूरा खड़ा है और बच्चे भी कुछ सेलेक्टेड खड़े हैं क्योंकि सभी बच्चों को नहीं बुलाया गया था और बहुत सारे बच्चे नाइन्थ और फर्स्ट ईयर के वो तो परफॉर्मेंस में गए थे vidhansabha की परेड में। और उसके अलावा यहाँ पर जो खड़ा है पूरा स्टाफ है और साथ में कुछ सेलेक्टेड बच्चे हैं और सामने खड़े हैं हमारे स्कूल के प्रिंसिपल, कुछ बच्चे और जो कि प्रेयर स्टार्ट करेंगे और उसके अलावा वो नेशनल एंथम गाएंगे फ्लैग होस्टिंग के बाद। तो यहाँ पर होस्ट कर रही हैं सना फ़हीम मैम जो कि बहुत टैलेंटेड हैं। और जैसे कि आप देख ही रहे हैं पूरे स्कूल को ट्राई कलर से सजाया गया है, ट्राई कलर के बलून, रिबन सभी कुछ लगाए गए हैं और ये बहुत ही अच्छा डेकोरेशन है। और अभी हो गई है प्रेयर स्टार्ट, क्योंकि किसी भी अच्छे काम को करने के लिए प्रेयर ज़रूरी हो जाती है, ऊपर वाले को याद करना ज़रूरी होता है। तो अभी बच्चे प्रेयर पढ़ रहे हैं और इसके बाद हमारे प्रिंसिपल साहब फ्लैग होस्टिंग करेंगे। तो यहाँ पर तैयारियाँ पूरी हो चुकी हैं, जैसे कि आप देख ही रहे हैं फ्लैग में बंधे हुए हैं फ्लावर्स। जब तक प्रेयर हो रही है आइए मिलाते हैं आपको बच्चों से और उसके अलावा स्टाफ से। और ये हैं हमारे कुछ बच्चे, टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के बच्चे हैं ये। और इसके बाद आइए दिखाते हैं आपको टीचर्स को, जो कि सारे टीचर्स पीछे खड़े हैं, सारा स्टाफ खड़ा है हमारा।
क्योंकि हमारा स्कूल डबल शिफ्ट में लगता है तो दोनों शिफ्ट का स्टाफ मौजूद है। फर्स्ट शिफ्ट में प्री नर्सरी से लेकर के क्लास फाइव तक लगता है स्कूल और सेकंड शिफ्ट में क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के। तो ऐसे ही ओकेजन पर पूरा स्टाफ एक साथ होता है दोनों शिफ्ट्स का। तो ये हैं दोनों शिफ्ट के टीचर्स, सभी क्वालिफाइड टैलेंटेड टीचर्स हैं जो कि बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ उनमें अच्छा नागरिक बनने के और एक अच्छा इंसान बनने के जो कैरेक्टर्स होते हैं, जो गुण होते हैं, वो टीचर्स ही पैदा करते हैं। इसीलिए हम सब की लाइफ में टीचर्स का बहुत बड़ा रुतबा होता है, टीचर्स को बहुत बड़ा माना जाता है हम सभी के लिए। तो गाइस फ्लैग होस्टिंग हो रही है, ये देखिए झंडा फहराया गया है और ये हैं हमारे प्रिंसिपल साहब। और इसके बाद अब स्टार्ट होगा नेशनल एंथम हमारा, जो कि झंडा फहराने के फ़ौरन बाद स्टार्ट होता है जनगण मन। और इसके लिए हम सबको अटेंशन में खड़ा होना होता है। तो सभी लोग यहाँ पर अटेंशन में खड़े हो गए हैं। हमारे तिरंगे को, हमारे झंडे को इज्जत देने के लिए ठीक इसके बाद नेशनल एंथम गाया जाता है। और नेशनल एंथम गाने के अपने कुछ उसूल हैं, जिसका पहला उसूल ये है कि हमें अटेंशन में खड़ा होना पड़ता है। तो गाइज़ यहाँ पर ये बच्चियाँ जो हैं वो नेशनल एंथम गा रही हैं और साथ में हम सभी उनका साथ दे रहे हैं। तो ये एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ होती है हमारे लिए, हमारे नेशनल फेस्टिवल के मौके पर भी और उसके अलावा हमारे डेली स्कूल स्टार्टिंग के टाइम पर भी नेशनल एंथम जो है वो ज़रूर गाया जाता है। इसके बाद कुछ बच्चों ने जो है वो स्पीचेस तैयार की थी, इंग्लिश में, हिंदी में, जैसे जिसको सहूलियत हुई अपने हिसाब से बोलने के लिए बच्चों ने स्पीचेस तैयार की थी। तो यहाँ पर अभी हमारे प्रिंसिपल साहब अपनी स्पीच दे रहे हैं और अपनी स्पीच में उन्होंने बच्चों को कहा था कि एक अच्छा इंसान बने, अच्छा नागरिक बने और पढ़े लिखें और अपने माँ बाप का नाम रोशन करें, अपने देश का नाम रोशन करें। ये सब सीख दी गई थी। हमारी सोसाइटी में ये सारी चीज़ें एक टीचर ही अच्छे से सिखा सकता है और टीचर की बात बच्चों के मन में अच्छे से उतर जाती है, अच्छे से घर कर जाती है और हमेशा ज़िंदगी भर याद रहती है, चाहे वो आपके टीचर रहे हों, चाहे वो हमारे टीचर रहे हों। हम सबके टाइम पर भी जो टीचरों ने सिखा दिया वो आज तक दिल और दिमाग पर जो है वो छपा हुआ है। और ये कह सकते हैं कि आज भी हम उन्हीं के सिखाए हुए रास्ते पर चलते हैं। जो टीचर ने हमारे सिखा दिया, जो वो सिखा गए, वो आज भी हम अपनी ज़िंदगी में उतारने की कोशिश करते हैं। उनकी अच्छी बातें सिखाई हुई वो हमारी ज़िंदगी में आज भी शामिल है। तो इसीलिए एक टीचर का दर्जा जो है वो बहुत ऊंचा, बहुत बड़ा होता है। तो हमारे प्रिंसिपल साहब की स्पीच के बाद बच्चों ने अपनी स्पीच, अपने ख्यालात का इजहार करना शुरू कर दिया था। और ये है छोटी बच्ची क्लास फाइव की, इसने भी बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ अपने ख्यालात का इजहार किया था, अपने देश प्रेम के जज्बे को जाहिर किया था। और कई बच्चों ने अपने अपने ख्यालातों का इजहार किया था, किसी ने इंग्लिश में, किसी ने हिंदी में।
तो सबकी क्लिप्स दिखाना पॉसिबल नहीं है क्योंकि अभी मुझे दिखाना है इसके साथ 26 जनवरी की परेड में जाने वाले बच्चों की क्लिप और उनका जो परफॉर्मेंस हुआ है आज vidhansabha के सामने, वो सबसे ज़रूरी चीज़ है दिखाना आपको, तो वो हम दिखाएंगे अभी। तो ये है, और ये एक है छोटा सा डांस जो कि देश प्रेम के गाने पर किया गया था, जिसमें कि देश प्रेम का जज्बा बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा था, लेकिन गाने को क्योंकि हमने म्यूट कर दिया है तो आप खाली एक्शन ही देख सकते हैं। और बहुत ही अच्छे तरीके से इसने, बहुत कॉन्फिडेंस के साथ इसने परफॉर्म किया। तो गाइज इसके बाद प्रोग्राम की एंडिंग हो गई थी और वो एंडिंग की थी हमने, और उस एंडिंग को भी आप देख लीजिए कि किस तरह से, से प्रोग्राम की एंडिंग हुई थी।
जब स्कूल दो कमरों में था तब हमारी मैडम बड़ा सपना था और मेरी जिंदगी का सेकंड लार्जेस्ट डे है। एक वो दिन जब हम as a student Republic Day की परेड में गए थे और आज हमारा स्कूल जिसका सपना मैडम ने और कभी यहाँ पर तक पहुंचे तो कितनी बड़ी बात होगी। और वो दो कमरों का स्कूल आज रिपब्लिक डे की परेड में गया है। क्लैप फॉर देम। और उनके सपने को साकार होने के लिए जिन्होंने मेहनत की है उन सबके लिए भी क्लैपिंग जोरदार करिए कि मैडम के सपने को साकार किया है जिन बच्चों ने, जिन टीचरों ने, जिन स्टाफ ने, जिन एचओडीज ने और उनके खुद के बेटे ने। तो इतना बड़ा सपना साकार हुआ है और बहुत बहुत उन सबके फ्यूचर के लिए, उन बच्चों के फ्यूचर के लिए शुभकामनाएं। और आप सबने इतना अच्छा बच्चों को ट्रेन किया है, पूरे स्टाफ को मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद। और।
तो गाइज अब आपको ले चलते हैं 26 जनवरी की परेड की तरफ, जहां पर आज हमारे बच्चों ने परफॉर्म किया। तो ये है हमारे बच्चों की परफॉर्मेंस और ये है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पर परफॉर्मेंस जो कि हमारी गर्ल्स ने परफॉर्म किया है। ये नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास की गर्ल्स हैं और इन्होंने दिखा दिया है कि बेटियां चाहें तो क्या नहीं कर सकती हैं, बेटियां भी बहुत कुछ कर सकती हैं। तो गाइज़ ये है हमारे स्कूल का परफॉर्मेंस और ये परफॉर्मेंस है vidhansabha के सामने लखनऊ में 26 जनवरी की परेड में फर्स्ट टाइम। और ये सारी गर्ल्स उस एरिया से आती हैं जो लखनऊ का पुराना एरिया कहलाता है, लखनऊ का पिछड़ा इलाका कहलाता है। और यहाँ पर जो फैमिली बैकग्राउंड है इनका वो भी अपर मिडिल नहीं है, लोअर मिडिल क्लास में है से है या फिर मिडिल क्लास से हैं। और लेकिन इनमें सपनों की इनके उड़ान इतनी ज़्यादा है कि आसमान छू लें और आसमान छूने की हिम्मत रखती हैं। ये देखिए इनका जोश। तो गाइस इन बच्चों के जोश और जज्बे को सलाम और साथ ही इनके पेरेंट्स के को भी सलाम, क्योंकि इनमें से बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हैं जो कि अपनी बच्चियों को बहुत मुश्किल से पढ़ा ही रहे हैं और ना कि यहाँ तक ले आकर आना बहुत बड़ी बात है उनके लिए।
और उनके लिए पढ़ाना ही मुश्किल है इन बच्चियों को, क्योंकि बहुत से फैमिली बैकग्राउंड ऐसे हैं जो कि लोअर मिडिल हैं और या लोअर क्लास के हैं। और काफ़ी सारे लोगों को तो मैं पर्सनली जानती हूँ, मेरा खुद का समझा हुआ है, देखा हुआ है, इसलिए आपको बता रहे हैं कि ये फैमिली बैकग्राउंड बहुत ही लो और लोअर मिडिल क्लास से ये बच्चियाँ आ रही हैं। लेकिन हिम्मत देखिए इनकी और इनका जज्बा देखिए, इनका जोश देखिए कि कितने अच्छे से ये परफॉर्म कर रही हैं। तो बेटियाँ अगर चाहें तो क्या नहीं कर सकती हैं। तो इसीलिए कहा गया है कि बेटियों को पढ़ाइए और बेटियों को बचाइए, और यही बेटियाँ आगे जा कर के अपने सपनों को तो साकार करेंगी ही और साथ में अपने माँ बाप का भी नाम रोशन करेंगी, अपने स्कूल का और अपने देश का भी नाम रोशन करेंगी। और अगर देखा जाए तो इन बच्चियों की ज़िंदगी में भी बहुत बड़ा दिन है आज का दिन, क्योंकि ये 26 जनवरी की परेड में परफॉर्म कर रही हैं, जो कि एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है इनके लिए। और यहाँ तक पहुँचना हर एक की बात बस की बात नहीं होती है। कुछ ही स्कूल सेलेक्ट किए जाते हैं, होते तो बहुत सारे स्कूल हैं बट कुछ ही स्कूल सेलेक्ट किए जाते हैं और उन सेलेक्टेड बच्चों में ये आई हैं बच्चियाँ। और अब देखिए ये जो है यहाँ पर बच्चे जा रहे हैं प्रैक्टिस के लिए। ये कुछ दिन पहले का वीडियो है, एक दो दिन पहले का, क्योंकि लगातार ये लोग आठ दस दिन बारह दिन लगातार प्रैक्टिस के लिए गए थे डेली। बहुत मेहनत की है इन लोगों ने और यहाँ पर थके होने के बावजूद, प्रैक्टिस करने के बावजूद इनके चेहरों पर मुस्कुराहट है और खुशी खुशी ये सारे जहाँ से अच्छा गा रही हैं। और ये प्रैक्टिस के दिनों की बात है जब ये प्रैक्टिस कर रही हैं। और प्रैक्टिस के लिए भी डेली मॉर्निंग में तड़के सुबह अर्ली मॉर्निंग जाना पड़ता था इनको डेली, और फिर भी ये खुशी खुशी जाती थी और खुशी खुशी प्रैक्टिस करती थी। तो ये इनकी मेहनत का नतीजा है, इनके पेरेंट्स के सपोर्ट का नतीजा है और साथ में जिन्होंने तैयार कराया हमारी टीचर्स, जिनमें कि सबसे पहले मैं नाम लेना चाहूँगी मिसेस कुसुम शुक्ला जी का, और उसके बाद है नाम मिसेस मरियम, और उसके बाद है हमारी इंचार्ज मिस ज्योतिका शुक्ला जी, और उसके बाद हमारे स्पोर्ट्स टीचर जमील सर, और उस सब इन सब के ऊपर हमारे मैनेजर सर मिस्टर आमिर सिद्दीकी, जिन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की और बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया सभी को, बच्चियों से लेके टीचर्स को, इनको यहाँ तक लाने में, इनको आगे बढ़ाने में। तो जितनी तारीफ़ की जाए इन सब की उतना ही कम है। ये सारे टीचर्स जिन्होंने जी जान लगा दी, और बच्चों की मेहनत तो है ही, उसको तो हम नकार ही नहीं सकते, जो कि सामने दिख रही है। ये प्रैक्टिस चल रही है और जो कि डेली प्रैक्टिस होती थी, ये प्रैक्टिस के कुछ पल हैं जो कि बच्चे खुशी खुशी कर रहे हैं। तो गाइस vidhansabha के सामने ही ये प्रैक्टिस भी हो रही है, ये देखिए।
बहुत मेहनत, कई दिनों की मेहनत, सभी बच्चों की, सभी स्कूलों के बच्चों की, जितने स्कूलों ने परफॉर्म किया सभी की, और हमेशा ही परफॉर्म करते हैं बच्चे स्कूलों के 26 जनवरी की परेड में। और एक बहुत बड़ा अचीवमेंट माना जाता है ये कि यहाँ पर सेलेक्ट होना ही बहुत बड़ी बात है। ये देखिए बच्चे प्रैक्टिस करने के बाद भी कैसे मुस्कुरा रहे हैं, थक गए हैं फिर भी मुस्कुरा रहे हैं कि कुछ बड़ा हासिल करना है, कुछ अचीव करना है। बहुत ही खुशी से सब कुछ कर रहे हैं। ये देखिए थके हुए हैं फिर भी मुस्कुरा रहे हैं। तो गाइस प्रैक्टिस में भी डेली सारे ही स्कूल्स आते थे, तो देखिए और स्कूल्स यहाँ पर हैं, सभी स्कूलों के बच्चे बच्चियाँ सब प्रैक्टिस कर रहे हैं यहाँ पर। मैंने सोचा आपको और स्कूलों का भी दिखा दूँ थोड़ा सा, और स्कूलों की झलक अपने बच्चों के साथ साथ। तो ये और स्कूलों के बच्चे प्रैक्टिस करते हुए ये भी, और इसके बाद वापस अपने बच्चों पर आते हैं। पहले और बच्चों को दिखा दें आपको, सभी यहाँ पर अच्छे से परफॉर्म कर रहे हैं। और सभी बच्चों की मेहनत, सभी टीचर्स की मेहनत, सभी स्कूल यहाँ पर। और ये हमारे बच्चे, हमारा स्कूल, और ये सब प्रैक्टिस के टाइम की वीडियो प्रैक्टिस चल रही है। और यही वो मौके होते हैं जब बच्चों में देश प्रेम का जज्बा भरा जाता है और देश से प्यार करना सिखाया जाता है। और हम सबको मालूम है, हम बड़ों को मालूम है कि देश प्रेम क्या होता है, तो हमें अपनी अगली पीढ़ी को भी इसको बताना है कि देश से प्रेम करना कितना ज़रूरी है। जिस मिट्टी में हम पैदा हुए हैं, जिस देश ने हमको इतना कुछ दिया है, उसकी हिफाजत करना, उसकी रक्षा करना भी हमारे लिए बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ा हमारा कर्तव्य है। जब जो देश हमें इतना कुछ देता है, उसको देने के लिए हमारे पास भी कुछ होना चाहिए। जब मौका पड़े तो हमें अपनी जान निछावर करना चाहिए देश प्रेम के साथ, देश के ऊपर। तो गाइस बच्चों में ये चीज़ें जो हैं वो बचपन से ही आनी चाहिए और यही वो मौके होते हैं जब बच्चों में ये चीज़ें सिखाई जाती हैं। धीरे धीरे वो बच्चे बड़े होकर के देश के जिम्मेदार और अच्छे नागरिक बनते हैं इन्हीं खूबियों के साथ, और यही सब चीज़ें होती हैं जो बच्चों को आगे बढ़ाती हैं। तो गाइस ये देखिए वापस ग्राउंड में यहाँ पर जो है वो प्रैक्टिस और चीज़ों की चल रही है और सबका फोकस अपने अपनी परफॉर्मेंस पर, और सभी अपनी परफॉर्मेंस अच्छी देने की कोशिश करेंगे, इसके लिए तैयारी। और ये हमारा स्कूल, हमारे बच्चे पूरी जी जान से प्रैक्टिस के लिए जाते हुए, ये प्रैक्टिस के लिए जा रहे हैं बच्चे हमारे।
और ये सारी मेहनत जो थी वो आज आपने देखी कि इतनी मेहनत के बाद कितना अच्छा इन्होंने परफॉर्म किया। हमें गर्व है इन सब पर। तो गाइज़ वापस स्कूल चलते हैं और मिलाते हैं आपको अपने स्टाफ से। तो ये है गाइज़ हमारा स्टाफ, बहुत ही अच्छे अच्छे टीचर्स, और कुछ टीचर्स जो हैं वो यहाँ पर हैं नहीं क्योंकि वो गए हुए हैं परेड में, तो कुछ ही टीचर्स हैं यहाँ पर। और इन सब की मेहनत बच्चों को एक अच्छा इंसान बनाने में। तो गाइज़ इस वीडियो को करते हैं हम यहीं पर एंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर। और जाने से पहले अपने नए और पुराने सभी सब्सक्राइबर का शुक्रिया ज़रूर अदा करना चाहूँगी। बहुत बहुत शुक्रिया सब्सक्राइब करने के लिए और वीडियो देखने के लिए।